Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे सेवंथ मई 23 संडे के दिन घर से निकल करके Exam hall में और वापस घर आने तक आपकी क्या-क्या एक्टिविटीज रहेगी, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, ताकि आपसे किसी प्रकार की कोई मिस्टेक ना हो एग्जाम के दिन। तो इस बात को हम जानते हैं कि एग्जाम सेवंथ मई 23 संडे को है और ये टाइम बिल्कुल नजदीक आ चुका है। अभी आपको घर से समय के अनुसार निकल जाना है। ये जो टाइमिंग है इसका, गेट क्लोज होने का जो टाइमिंग है 1.30 पीएम, यानी कि डेढ़ बजे, एक बजकर के तीस मिनट पर गेट क्लोज हो जाएगा। उसके बाद में Exam hall में किसी भी कैंडिडेट को एंट्री नहीं दी जाएगी। तो आप घर से समय से निकलें और कोशिश करें कि Exam hall में वन आवर्स पहले, यानी कि एटलीस्ट साढ़े बारह बजे तक आप एग्जाम सेंटर पर पहुंच जाएं, ताकि आपको किसी प्रकार की कोई परेशानी ना हो। घर से निकलने से पहले आपको ये इंश्योर कर लेना है आपके पास में क्या-क्या आइटम होने चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो आपके पास आइटम होंगे, मैंने पहले भी वीडियो बना दिया है, फिर भी मैं आपको यहां पर बता देता हूं, आपके पास में जो आइटम होंगे, सबसे पहले एडमिट कार्ड के दो प्रिंट, दो पेज प्रिंट। पहले पेज पे पोस्ट कार्ड साइज का फोटोग्राफ है, सॉरी पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ है पहले पेज पर, दूसरे पेज पर पोस्ट कार्ड साइज का फोटोग्राफ है। ये दोनों पेज ये घर से ही पेस्ट करके ले जाएं तो बेटर रहेगा आपके लिए। ये दोनों पेज लेकर के जाने हैं आपको एडमिट कार्ड के, यानी कि फर्स्ट पेज पर पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ और second पेज पर पोस्ट कार्ड साइज का फोटोग्राफ लगा होना चाहिए। दो आइटम हो गए आपके ये। इसके बाद तीसरा आइटम होगा, आपको एक पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ लेकर के जाना है जो Exam hall में अटेंडेंस seat पर लगाना है। तीसरा आइटम आपके पास में ये जरूरी है। इसके बाद चौथा आइटम आपके पास में identity proof. Identity proof PAN card हो सकता है, driving licence, voter ID, Aadhaar card, twelfth की, ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड, पासपोर्ट हो सकता है, ई आधार हो सकता है, ration card, Aadhaar enrolment ID photo के साथ में, या फिर और कोई government की जो फोटो आईडी है वो हो सकती है। तो आपको ये लेके जाना जरूरी है। ये चार आइटम तो आपको लेकर के जाने जरूरी हैं। अगर आप ये आइटम नहीं ले जा सकते हैं, इनमें कोई भी एक आइटम छोड़ जाते हैं तो आपको Exam hall में एंट्री नहीं दी जाएगी।
ये आपको लेकर के जाने हैं। तो घर से निकलने से पहले इंश्योर कर लें कि आपके साथ में ये आइटम है। इसके अलावा ट्रांसपेरेंट वाटर बोतल ले जा सकते हैं और सैनिटाइजर 50 एमएल का ले जा सकते हैं। ले जाना चाहते हैं तो ये दोनों आइटम ले जा सकते हैं, अदरवाइज कोई जरूरी नहीं है कि आपको लेकर के जाना है, ये सेंटर पर अवेलेबल होंगे, इसलिए आपको जरूरी नहीं है। अगर आप लेकर के जाना चाहते हैं तो ले जा सकते हैं। इसके अलावा जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं वो अपना सर्टिफिकेट लेकर के जाएंगे। अगर किसी ने स्क्राइब अवेल किया है तो उसके रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स, उसकी भी आईडी लेकर के जानी है। तो ये थे ले जाने वाले आइटम। ड्रेस कोड का मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है। ड्रेस कोड में आपने शूज नहीं पहन के जाना है, स्लीपर और सैंडल आप पहन सकते हैं, शूज नहीं पहन के जाना है और लॉन्ग स्लीव शर्ट या टी शर्ट नहीं पहन के जानी है। ये ड्रेस कोड का आप खास ख्याल रखेंगे। पेन वहां मिलेगा, लेकर के जाने की जरूरत नहीं है, Exam hall में मिलेगा। रफ वर्क के लिए आपकी जो क्वेश्चन पेपर है आपका, उसके पीछे ब्लैंक पेज होंगे, वहां स्पेस होगा, वहां आप रफ वर्क कर सकते हैं। तो ये आगे आपके आइटम ले जाने वाले कौन कौन से आइटम आपको लेकर के जाने हैं, ये मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूं, लेकिन आपने घर से निकलने से पहले ये इंश्योर कर लेना है और Exam hall के लिए आप कम से कम एक घंटा पहले एग्जाम सेंटर में पहुंचने की कोशिश करें आप। इसके बाद एग्जाम का जो टाइमिंग होगा दो बजे से पांच बज के बीस मिनट तक होगा, यानी थ्री आवर्स ट्वेंटी मिनट्स का टाइम होगा इसमें। और एक बज के पंद्रह मिनट तक तक सारे स्टूडेंट क्लास यानी कि Exam hall में बैठ जाएंगे। अब इसके बाद में एक बज के तीस मिनट से लेके एक बज के पैंतालीस मिनट तक अनाउंसमेंट होगा इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस का और आपका एडमिट कार्ड चेक होगा इनविजिलेटर द्वारा। एक बज के तीस मिनट से लेकर के एक बज के पैंतालीस मिनट तक। ये सारी फॉर्मेलिटी पूरी होने के बाद में आपको टेस्ट बुकलेट दे दी जाएगी एक बज के पैंतालीस मिनट पर। दोपहर एक बज के पैंतालीस मिनट पर आपको टेस्ट बुकलेट दे दी जाएगी, यानी क्वेश्चन पेपर दे दिया जाएगा, लेकिन ये सील पैक होगा क्वेश्चन पेपर। इसके बाद में आपने टेस्ट बुकलेट पर, उस क्वेश्चन पेपर पर अपना नाम लिखना है, इसके बाद में आपके सिग्नेचर होंगे, रोल नंबर वगैरह लिखना है। ये एक बज के पचास मिनट पर आप लिख लेंगे। टेस्ट शुरू हो जाएगा आपका दो बजे और टेस्ट खत्म हो जाएगा पांच बजे तक। तो इस प्रकार से आप Exam hall की ये एक्टिविटीज है। अब आपको जो क्वेश्चन पेपर मिलेगा वो क्वेश्चन पेपर इस प्रकार का होगा।
जो क्वेश्चन पेपर मिलेगा वो इस प्रकार का मिलेगा। इसमें इंस्ट्रक्शंस दिए होंगे, यहाँ कोड नंबर दिए होंगे। एक बार हम इंस्ट्रक्शंस यहाँ पहले ही पढ़ लेते हैं ताकि आपको अगर Exam hall में इंस्ट्रक्शन पढ़ने का समय नहीं मिला तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ देख लेते हैं। आपने ये इंश्योर करना है कि ये जो कोड है, टेस्ट बुकलेट के कोड है, आपकी आंसर शीट के कोड से मैच होने चाहिए। टी थ्री यहाँ कोड है क्वेश्चन पेपर का, तो टी थ्री आंसर शीट का कोड होना चाहिए। ये कभी-कभी चेंज हो जाता है। पिछली बार भी ये मैटर देखने को आया था कि दो स्टूडेंट को आंसर शीट का कोड कुछ और था और क्वेश्चन पेपर का कोड कुछ और था, तो ये आपने चेक कर लेना है। इसमें कोड आप बिल्कुल चेक करें, यहाँ सील लगी हुई होगी, ये सील भी आप एक बार चेक कर लें इसमें। इसके बाद में इसमें जो इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं वो इंस्ट्रक्शंस यही है कि आपने टेस्ट बुकलेट जब आपको बोला जाएगा तभी ओपन करनी है। टेस्ट बुकलेट के साथ में आंसर शीट इसी के अंदर मिलेगी, जिसकी एक ओरिजिनल कॉपी होगी और एक ऑफिशियल कॉपी होगी। ये इसी में अटैच होगी, इसी के साथ ही होगी। जैसे ही आप इस सील को ओपन करेंगे तो इसमें आंसर शीट आपको मिलेगी इसमें। इसके बाद में Paper three hours twenty minutes का होगा, 200 क्वेश्चन होंगे मल्टी चॉइस का, इसका आपको पता है। सेक्शन ए में 35 क्वेश्चन होंगे चारों सब्जेक्ट में। इसके बाद में सेक्शन बी के अंदर 15 क्वेश्चन होंगे जिसमें आपको 10 क्वेश्चन करने हैं। इनके क्वेश्चनों के सीरियल नंबर यहाँ दे रखे हैं, ये आपने इसकी प्रैक्टिस कर ही रखी होगी। तो आप ये जो पहले 10 क्वेश्चन है वही 10 क्वेश्चन काउंट किए जाएँगे। इसमें 4 मार्क्स का क्वेश्चन होगा, अगर आप नेगेटिव करते हैं तो एक मार्क्स आपका डिटेक्टिव हो जाएगा इसमें। इसके बाद रफ वर्क है वो आपको टेस्ट बुकलेट में पीछे साइड पर करना है। इसके बाद में आगे का जो है कोड एक बार चेक कर लें अच्छी तरह से, जो आपके क्वेश्चन पेपर का कोड है वही आंसर शीट का कोड होना चाहिए इसमें। इसके बाद आपने आंसर शीट को फोल्ड नहीं करना है क्योंकि ये स्कैनर से चेक होती है, तो इसको आपने बिल्कुल भी आंसर शीट को फोल्ड नहीं करना है। इसके बाद में सभी कैंडिडेट्स को अगर इनविजिलेटर एडमिट कार्ड के लिए बोलता है तो वो एडमिट कार्ड दिखाना है। तो इसी प्रकार के इसमें इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, ये इंस्ट्रक्शंस आपको एग्जाम के टाइम में फॉलो करना है इसमें। आगे आपने यहाँ पर कैंडिडेट का नाम लिखना है आपका कैपिटल लेटर में, रोल नंबर लिखना है, फिगर में लिखना है और वर्ड्स में लिखना है। इसकी प्रैक्टिस आप अभी कर लें, इसमें पहले ही आप एक बार लिख के प्रैक्टिस कर लें ताकि आपका समय वहां खराब ना हो। एग्जामिनेशन सेंटर का कैपिटल में नेम लिखना है, यहाँ आपने सिग्नेचर करना है और फिर उसके बाद में आपका टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा, तो उसी के अकॉर्डिंग आपने टेस्ट देना है। अब मैं आपको बताऊं कि ओएमआर सीट है वो आपने बिल्कुल ध्यान से फिल करनी है। ओएमआर सीट इस प्रकार से होगी। ओएमआर सीट में आपने चेक कर लेना है। पहले चेक करने वाली बात यह है कि सबसे पहले आप जो इसका टेस्ट का जो कोड है वो टेस्ट बुकलेट का कोड, जैसे वहां टी थ्री था तो यहां भी टी थ्री होना चाहिए, ये आप इंश्योर कर लें। आंसर शीट का और क्वेश्चन पेपर का जो कोड है वो सेम है, क्योंकि अलग कोड होने से सब कुछ गलत हो जाएगा।
आपने यहाँ रोल नंबर फिल करना है। रोल नंबर के लिए पहले आप रोल नंबर फिल कर दें इसमें। रोल नंबर फिल करने के बाद में आप नीचे इसमें जो राउंड है वो काट सकते हैं। यहाँ राउंड काटना है आपको रोल नंबर का। जैसे वन है तो वन यहाँ पर आप काट देंगे। ये नॉर्मल बातें मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि इसमें भी काफी सारे स्टूडेंट मिस्टेक्स करते हैं, बाद में बोलते हैं सर हमारा ये हो गया वो हो गया, हमारा तो गलत हो गया, सब कुछ गलत हो गया। इसमें इसमें टेस्ट बुकलेट के नंबर आपको लिखने हैं। टेस्ट बुकलेट के जो नंबर लिखने हैं वो टेस्ट बुकलेट के नंबर आपने क्वेश्चन पेपर से लिखने हैं। जो ये test booklet six one double eight five five two इस प्रकार का जो नंबर है वो नंबर आपने यहाँ लिखने हैं टेस्ट बुकलेट के। तो ये आपने बिल्कुल भी गलती नहीं करनी है, ये छोटी छोटी मिस्टेक्स हैं, ये बिल्कुल भी नहीं करनी है इसमें। इसके बाद में टेस्ट बुकलेट के नंबर लिखने के बाद यहाँ आपने यहाँ अपना नाम लिखना है और यहाँ मदर नेम लिखना है, रनिंग हेड में फादर नेम लिखना है, कैंडिडेट का आपका लेफ्ट हैंड का आप यहाँ थंब इंप्रेशन लगाएंगे। तो ये सारी कार्रवाई आपने बड़े ही ध्यान से करनी है और उसके साथ में उसके बाद में क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। अब मैं आपको बताऊं क्वेश्चन अटेम्प्ट के लिए आप सबसे पहले बायोलॉजी सबसे पहले बायोलॉजी अटेम्प्ट करें और इंश्योर करें कि ये जो बायोलॉजी का पेपर है आपका, वो बायोलॉजी का पेपर एटलीस्ट 40 से 45 मिनट्स के बीच में कंप्लीट हो जाना चाहिए। इसके बाद इसके बाद में आपने केमिस्ट्री सॉल्व करनी है। केमिस्ट्री का 50 से लेके 55 मिनट्स के बीच में केमिस्ट्री का पेपर आपका कंप्लीट हो जाना चाहिए। और इसके बाद बचे हुए समय में आपने फिजिक्स करनी है, फिजिक्स सॉल्व करनी है, लेकिन 20 मिनट्स आपने ओएमआर फिल के लिए रखना है। ये सारे जो चारों सब्जेक्ट हैं, बॉटनी, जूलॉजी, केमिस्ट्री और फिजिक्स, ये आपने थ्री आवर्स में यानी कि पांच बजे तक कंप्लीट कर लेना है। ये सारा का सारा आपको पांच बजे तक कंप्लीट कर लेना है और ये ट्वेंटी मिनट्स आपने ओएमआर फिल करने के लिए रखने हैं। अब आपने जैसे प्रैक्टिस कर रखी है उसी के अकॉर्डिंग करें। वैसे मैं आपको एक सजेस्ट सजेशन ये देता हूं, प्रैक्टिस आपने किस तरीके से कर रखी है ये तो मेरे को मालूम नहीं है, लेकिन मैं आपको एक सजेशन यहाँ ये भी देता हूं कि अगर आप क्वेश्चन पेपर को तीन राउंड्स में अटेम्प्ट करें तो बेटर रहेगा। जैसे कि मान लो इजी क्वेश्चन है, वो इजी क्वेश्चन पे आप टिक लगा दो, इसके बाद में जो मीडियम है उस पे आप लगा दो मॉडरेट पे, और जो हार्ड क्वेश्चन है उनके उनको सॉल्व कर दो। इस प्रकार से आप दो तीन राउंड अगर क्वेश्चन पेपर फिर भी आपने जैसे प्रैक्टिस कर रखी है उसी हिसाब से करें, मैं अपने हिसाब से बता रहा हूं ये तो। इसके बाद एक चीज का आपने बिल्कुल ध्यान रखना है, वो ध्यान ये रखना है कि आप कोई भी क्वेश्चन ले रहे हैं, कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, किसी का भी हो, बायोलॉजी का हो, केमिस्ट्री का हो, फिजिक्स का हो, किसी का भी क्वेश्चन हो, उस उस क्वेश्चन में आप देख रहे हैं कि उसमें टाइम ज़्यादा लग रहा है तो उस क्वेश्चन को आप छोड़ दो उसी समय। दूसरे क्वेश्चन में, एक ही क्वेश्चन में आपने उलझना नहीं है। अगर एक ही क्वेश्चन में उलझ गए, आपका टाइम खराब हो जाएगा और फिर आपके पास समय कम बचेगा, हड़बड़ाहट में आप क्वेश्चन नहीं कर पाओगे। तो आपने टाइम मैनेजमेंट का काफ़ी ख्याल रखना है। मैं सोचता हूँ इसकी आपने प्रैक्टिस कर ही ली होगी, मैंने पहले भी वीडियो बना दिया था टाइम मैनेजमेंट के बारे में। तो इस प्रकार से आपने टाइम मैनेजमेंट का ख्याल रखना है। बाकी आप टेंशन फ्री होके एग्ज़ाम दो, अभी बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी है, क्या होगा क्या नहीं होगा, मेरा Paper कैसा जाएगा, आपका Paper बहुत ही अच्छा जाएगा। आप ये हिम्मत रखो, विश्वास रखो, कोई नहीं जानता है नीट का Paper कैसा आएगा। जो अच्छे अच्छे तैयारी वाले स्टूडेंट हैं, अच्छा करते हैं, वो भी इस समय होपलेस हो जाते हैं। हर एक स्टूडेंट होपलेस रहता है, लेकिन वो स्टूडेंट कम मेहनत के बाद भी Paper को अच्छा अटेम्प्ट कर जाते हैं, जो हिम्मत रखते हैं, जो टेंशन नहीं लेते हैं, सोच लेते हैं कि जो होगा वो देखा जाएगा, मेरा Paper अच्छा ही होगा, मैंने अच्छी मेहनत की है, Paper अच्छा ही होगा। शांति से Paper दें, टेंशन फ्री होके Paper दें, कॉन्फिडेंस के साथ में Paper दें। मैं बोलता हूं कोई ताकत नहीं ऐसी जो आपको सिलेक्शन से रोक सके। मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं, आप अवश्य सफल होंगे। Best of luck.